तो गाइस चलो आज बनाते हैं हक्का नूडल्स। यहाँ पे मैंने लिया है कैप्सिकम, अनियन, टमाटो जो कि लंबा लंबा कट गया है। एंड अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है। अब उसमें डालेंगे वाटर क्योंकि हमें हक्का नूडल्स बॉईल करने हैं। सो, यहाँ पे मैंने हक्का नूडल्स लिए। अब मैं इसको बॉईल करने के लिए कढ़ाई में डाल दूँगी थोड़ा सा ऑयल ऐड करके। सो, अब जब तक ये बॉईल होगा तब तक हम करेंगे अपनी सब्जियों को सौटे। सो, इसको थोड़ी देर छोड़ के अब हम करते हैं अपनी सब्जियों को सौटे। यहाँ मैंने लिया है ऑयल एंड अब मैं इसमें डालूँगी अपनी सारी वेजिटेबल्स। और वेजिटेबल्स को डालने के बाद अब जल्दी से इसको सौटे कर लो या स्पाइसेस कुछ ऐड करना चाहो तो कर सकते हो। मैं भी मैंने भी थोड़े से स्पाइसेस ऐड किए हैं एंड सॉसेजेस ऐड किए हैं। आप कर लो जो आपको ऐड ऐड करना है। सो, यहाँ पे मैंने ऐड किया है थोड़ा सा गरम मसाला, मीट मसाला एंड मैंने इसको मिक्स कर लिया। अब मैं इसमें पिज़्ज़ा पास्ता सॉस ऐड करूँगी। करीब आप वन स्पून या हाफ़ स्पून ऐड कर लो pizza pasta sauce. And now I am going to add Schezwan chutney. So main ingredient इसको ऐड कर लो आप। करीब एक स्पून और दो स्पून मैंने ऐड किया शेज़वान चटनी। मिक्सचर में ऐड कर लो या फिर आप चाहो तो हक्का नूडल्स में भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरे हक्का नूडल्स उबल रहे हैं। ज़्यादा नहीं इसको बॉईल करना है क्योंकि फ्राई होते हुए भी ये पकेगा। जब हम इसको फ्राई करेंगे तब भी ये पकेगा, तो ज़्यादा नहीं करना है, हल्का सा कच्चा ही रखना है। तो ये भी हो रहा है हमारा। एंड फाइनली ये डन हो चुका है। अब इसको हम इस तरह से ठंडे पानी से इसको धो लेंगे। एंड आप देख सकते हो ज़रा सा भी चिपक नहीं रहा है ये, क्योंकि हमने इसमें ऑयल ऐड किया है। फिर आप इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे फैला के रख दो ऑयल डाल के, ताकि ये थोड़ी देर के लिए इस तरह से सूखे और ये चिपकेगा नहीं ऑयल डालने से। तो इसको थोड़ी देर छोड़ने के बाद देख सकते हो आप बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, अलग अलग है सारे नूडल्स। अब हम कढ़ाई में ऑयल डालेंगे, उसमें जो हम हक्का नूडल्स ऐड करेंगे सारे। तो ये सारे हक्का नूडल्स हम इसमें ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे हक्का नूडल्स सारे ऐड कर लिए हैं और यहाँ पे जो मैंने सब्जियाँ सौटे की थी उसको भी साथ में मिक्स कर लिया है। इस तरह से आप उसको फ्राई कर लो। ऑयल डालने के बाद मुझे नहीं लगता कि थोड़ा सा भी स्टिकी टाइप का आपको फील कराएगा। सो और इसमें अब हम शेज़वान चटनी डालेंगे एंड सॉल्ट ऐड करेंगे और आप जो थोड़े बहुत स्पाइसेस डालना डालना चाहते हो वो आप ऐड कर सकते हो।
एंड इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। तो ये आप देख सकते हो हमारा फ्राई हो चुका है। और ये हमारे यमी से हक्का नूडल्स रेडी है। एंड आप देख सकते हो कितने ही यमी लग रहे हैं। सो, मैं तो जा रही हूँ खाने आप भी ट्राई करो जाके। एंड काफ़ी नॉन स्टिकी से नूडल्स बने हैं। सो लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो and bye bye meet in next video.